नमस्कार, Capital TV uttar pradesh देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सोनाली और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, उमेश पाल हत्याकांड में पुलिस ने एक बड़ा एक्शन लिया है। बड़ा एक्शन लेते हुए अतीक अहमद के करीबी Zafar Ahmed के घर पर बुलडोजर चला है। इस संपत्ति की रकम तीन करोड़ बताई जा रही है। आपको बता दें वही घर है जहां अतीक अहमद की बीवी Sahista Parveen आरोपियों और शूटरों से मिली थी। इस बड़ी खबर में हमारे साथ जुड़े हुए हैं कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, क्या कुछ बड़ी अपडेट?
देखिए, जिस तरीके से अब कार्रवाई हो रही है उमेश पाल हत्याकांड में, ये साफ है कि कोई भी आसपास में मदद करने वाला लोग भी बचेगा नहीं, बख्शा नहीं जाएगा। इसीलिए जब ये कार्रवाई शुरू हुई तो उससे पहले ही मायावती ने सवाल उठाना शुरू कर दिया। मायावती पहले क्या बोल रही थी कि अगर Sahista Parveen दोषी पाई जाती हैं तो उन्हें वो पार्टी से निकाल देगी, लेकिन अब क्या बोलने लगी हैं कि किसी अतीक अहमद के गुनाहों के लिए उनके पूरे परिवार को सजा नहीं मिलनी चाहिए। आखिरकार मायावती को ये समझ में आना चाहिए कि अतीक अहमद के गुनाहों की सजा इन लोगों को नहीं मिल रही है, बल्कि ये सारे के सारे लोग गुनाहगार हैं। अगर एक एक करके इनके परिवार के लोगों को देखा जाए तो अतीक अहमद खुद भी जेल के अंदर है और इसके खिलाफ कार्रवाई हो रही है, क्योंकि ये पुलिस को सबूत मिले हैं कि इसने इस पूरे शूट आउट को प्लान किया था जेल के अंदर रह के। दूसरी बात है, उसका एक भाई जो बरेली के जेल में है, उसके खिलाफ भी ये सबूत पुलिस को मिल चुकी है कि उसने वीडियो कॉल के जरिए कोऑर्डिनेट किया था कि इस शूट आउट में कौन-कौन लोग शामिल होंगे, कितने लोगों की टीम होगी, कौन कहां पर रहेगा। तेरह लोग जो रखे गए थे उसमें फ्रंट पर कौन रहेगा, शूट आउट कौन करेगा, बैकअप टीम कौन होगी, ये सारे के सारे प्लानिंग उसके भाई ने की थी और उसने ये सारी जानकारी अतीक अहमद को दी थी। तीसरी बात, उसके दोनों बेटों की बात हो रही है, जिसके लिए अभी Sahista Parveen धीरे धीरे घबराहट में सामने में आकर कुछ न कुछ उलूल जुलूल बातें हर रोज बोल रही है। पहली बात वो उन्होंने बोला कि उनके दोनों बेटों को पुलिस ने बिना जानकारी के उठा लिया, उनको पता ही नहीं है कि वो कहाँ हैं। फिर दूसरी बात आई कि वो माइनर है, जो शूट आउट करने के लिए, जो गोली चलाने के लिए तैयार है वो माइनर है। तो अब ये माइनर का मुद्दा उठाने लगे, फिर माइनॉरिटी का मुद्दा उठाने लगे कि अल्पसंख्यक होने के कारण इन लोगों को टारगेट किया जा रहा है। तो तीसरा नंबर पर अतीक अहमद का दोनों बेटा आता है जो कि इस शूट आउट में शामिल हुआ था। उसने उन लोगों को इकट्ठा किया जिसको इस गोली कांड के लिए हायर किया गया था, पैसा देकर शूटर बुलाए गए थे। अब अतीक अहमद के परिवार का चौथा, जो चौथी सदस्य है, इन पूरे मामले में अगर देखा जाए तो Sahista Parveen को, Sahista Parveen के बारे में ही मायावती कह रही हैं कि अतीक अहमद के गुनाहों की सजा Sahista Parveen को नहीं मिलनी चाहिए, जिसको उन्होंने पहले कहा था कि पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा देंगे। अब उन्हें लगने लगा है कि ऐसे ही Uttar Pradesh में जो मुस्लिम वोटर हैं वो समाजवादी पार्टी के तरफ जा रहे हैं, तो ऐसे में अगर बसपा को ऐसे मौकों का फायदा उठाना चाहिए और समाजवादी पार्टी से कुछ मुसलमानों को अपने पास लाना चाहिए, इसलिए अतीक अहमद को फिर से बसपा में शामिल करने के लिए उन्होंने अनुमति दी थी। चूंकि अतीक अहमद खुद शामिल नहीं हो सकता था, वो जेल के अंदर है, चुनाव भी नहीं लड़ सकता, तो ऐसे में उसकी बीवी शामिल हो गई बसपा में। लेकिन पूरा का पूरा समीकरण का मामला है कि जिस बसपा के विधायक के हत्याकांड में ये लोग शामिल थे, उसके गवाह के हत्याकांड में ये लोग शामिल हैं, जिसके हत्या हुई थी राजू पाल की, उसकी पत्नी अभी सपा में आ गई है, लेकिन मायावती को अब उन लोगों को डिफेंड करना पड़ रहा है जो उसी के विधायक के हत्यारों मतलब हत्याकांड में शामिल थे और उसके गवाह की भी हत्या कर दी। तो अब Sahista Parveen की बात आती है कि ये बेगुनाह हैं, जैसा कि मायावती कह रही हैं, लेकिन अभी जो बुलडोजर चला है खालिद जफर के घर पर, ये घर कौन सा है? इसमें पुलिस के पास पूरा प्रमाण है कि Sahista Parveen ने उस घर का इस्तेमाल ये हत्याकांड के बाद किया। ये सिर्फ पहले की मीटिंग की बात नहीं है, पहले की मीटिंग जहां जहां हुई थी उस जगह को सील कर दिया गया है, वहां से जो शूटर थे वो फरार हो गए थे, लेकिन यहां पर Sahista Parveen ने उस घर का इस्तेमाल किया। उसके पड़ोसी का घर है, अतीक अहमद का खासम खास बिल्डर है, और ये खासम खास नहीं कह सकते क्योंकि अतीक अहमद और ऐसे जो mafia हैं इनका सबसे बड़ा बिजनेस जमीन का है, रियल एस्टेट का है। और ये जो खालिद जफर है वो भी अतीक अहमद के ब्लैक के पैसे को वाइट करने के लिए रियल एस्टेट का कारोबारी बना। और इसीलिए इतना बड़ा हत्याकांड के बावजूद जब वहां से शूटर फरार हुए तो उसके बाद उसने अपने घर में Sahista Parveen के साथ उन लोगों की मीटिंग की, क्योंकि ये जफर को क्या पता नहीं था कि ये Uttar Pradesh की सरकार इतनी सतर्क है कि वो खोदते खोदते यहां तक पहुंच जाएगी। पुलिस को कभी ना कभी ये पता चलेगा कि इसके घर में बातचीत हुई थी, मीटिंग हुई थी, और वहीं से प्लान बना था कि ये शूटर जो हैं वो कहां कहां जाएंगे। कुछ समय के लिए पूर्वांचल जाएंगे, उसके बाद उसके रास्ते पूर्वांचल से होता हुआ नेपाल की तरफ चले जाएंगे, कुछ समय के लिए अंडरग्राउंड हो जाएंगे। इन लोगों को पता नहीं था कि Uttar Pradesh की पुलिस इतने तेजी से एक्शन लेगी और एक के बाद एक को दबोचेगी। जो पकड़ा जाएगा उसे गिरफ्तार करेगी, जो नहीं पकड़ा जाएगा, जो भागने की कोशिश करेगा उसका इनकाउंटर भी हो सकता है। इसलिए Sahista Parveen ने उस पूरे कॉन्स्पिरेसी में अहम भूमिका निभाई है। ये नहीं कहा जा सकता जैसा कि मायावती कह रही है।
लेकिन उनको अपने बेटे के इनकाउंटर का भी डर है कहीं ना कहीं।
देखिए, डर तो सबके अंदर है और होना भी चाहिए, क्योंकि इनकाउंटर कोई ऐसे फर्जी तरीके से नहीं होता। जब आप मुठभेड़ की बात करते हो तो मुठभेड़ अगर अपराधी ने गोली चलाई है तो पुलिस को भी अब स्वतंत्रता है इस बात की कि आप भी उस कार्रवाई के बदले कार्रवाई करें, यानी कि एक्शन के बदले रिएक्शन पुलिस कर रही है। पुलिस सीधे मुठभेड़ में एक्शन नहीं लेती है। पुलिस चाहती है कि इन लोगों को गिरफ्तार किया जाए, क्योंकि मारने से पुलिस को ज़्यादा फायदा नहीं है। या अगर ये पकड़े जाएंगे तो एक एक करके ये गवाह बनेंगे और बताएंगे कि इस पूरे कांड का मास्टरमाइंड कौन है। और इसलिए पुलिस मजबूरी में इनकाउंटर करती है इन लोगों को, क्योंकि ये लोग चाहते हैं, इन्हें इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि तुम मर जाओ लेकिन पकड़े मत जाओ, पकड़े जाओगे तो हम भी फंस जाएंगे। और इस पूरे मामले में अब जो बुलडोजर की कार्रवाई शुरू हुई है वो सिर्फ और सिर्फ खालिद के घर में नहीं होगा, जफर के घर में नहीं होगा। अब अतीक अहमद, चूंकि Sahista Parveen खुद भी इसमें आरोपी है, अतीक अहमद आरोपी है, उसका दोनों बेटा आरोपी है, तो इन लोगों के एक एक घर पर बुलडोजर चलना है और सबको अब सबक सिखाया जाएगा कि किस तरीके से ये जो सरकार ने अपनी नीति बदली है, उस नीति के साथ अगर रहना है तो Uttar Pradesh में रहो, अगर नहीं रहना है तो बोरिया बिस्तर बांध के यहाँ से जाओ, क्योंकि माफियाओं के लिए, गुंडों के लिए अब यहाँ पर कोई जगह नहीं है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद राजीव जी तमाम अपडेट के लिए। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, उमेश पाल हत्याकांड मामले में आरोपियों के घर पर बाबा का बुलडोजर गरजना शुरू हो चुका है। अतीक के करीबी ZafarAhmed के घर पर बुलडोजर चला है। इसकी संपत्ति 3 करोड़ की बताई जा रही है, यानी मिट्टी में मिलाने का अभियान अब शुरू हो गया है। कैमरामैन रवि के साथ मैं सोनाली, कैपिटल टीवी।